नमस्कार, आदाब NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। आइए नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। आंदोलन कर रहे पंजाब किसानों की बड़ी जीत, पचास रुपए प्रति क्विंटल बड़ी गन्ने की कीमत। DU नई शिक्षा नीति लागू, बीए इंग्लिश से हटाई महाश्वेता देवी की कहानी द्रौपदी। निजीकरण से क्या सिर्फ उद्योगपतियों का होगा फायदा? चौथी खबर Odisha से, जाति आधारित जनगणना की मांग को लेकर BJD करेगी प्रदर्शन। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में चौंतीस हजार चार सौ सत्तावन नए मामले, तीन सौ पचहत्तर मरीजों की मौत। पंजाब किसान संगठन के नेताओं और पंजाब सरकार के बीच तीसरे राउंड की बैठक में पंजाब के मुख्यमंत्री ने तीन सौ साठ रुपये प्रति क्विंटल पर गन्ना खरीद की घोषणा की है, जिसे किसान संगठनों ने स्वीकार किया है। हालांकि किसान संगठनों की मांग चार सौ रुपये क्विंटल की थी। पचास रुपये की वृद्धि को ऐतिहासिक वृद्धि बताते हुए उन किसान संगठन ने वापस दिल्ली मोर्चे पर लौटने की घोषणा भी की है। किसान संगठनों संगठनों के संयुक्त मंच एसकेएम यानी संयुक्त किसान मोर्चा, जिसके नेतृत्व में देश भर का किसान दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शन कर रहा है, उसने किसानों को बढ़ चढ़कर आंदोलन में भागीदारी करने के लिए बधाई दी है। इसके साथ किसान नेताओं ने लंगर चलाने वाले वालों सहित सभी प्रदर्शनकारियों और उनके समर्थकों का धन्यवाद किया है। उन्होंने जनता को भी धन्यवाद दिया है जिन्होंने प्रदर्शनकारियों को प्रदर्शनकारियों को कुछ असुविधा के बाद बावजूद भी सहयोग दिया। उन्होंने घोषणा की है कि जालंधर में अब विरोध प्रदर्शन समाप्त कर दिया जाएगा और सभी प्रदर्शनकारी किसानों से दिल्ली मोर्चा में वापस आने और इसे मजबूत करने का आग्रह किया है। दिल्ली विश्वविद्यालय एकेडमिक काउंसिल ने मंगलवार को अपने पाठ्यक्रम में बदलाव को मंजूरी देते हुए बीए ऑनर्स अंग्रेजी पाठ्यक्रम से महाश्वेता देवी की एक प्रसिद्ध लघु कहानी को हटा दिया है। परिषद ने मंगलवार को अपनी 12 घंटे की लंबी बैठक में 2022-23 से राष्ट्रीय शिक्षा नीति और 4 साल के स्नातक कार्यक्रमों के कार्यान्वयन को मंजूरी दे दी। इसके सदस्यों से एक मजबूत असंतोष को खत्म कर दिया। शैक्षणिक मामलों की स्थायी समिति ने सोमवार को अपनी बैठक में 2022 से 23 तक एनईपी के कार्यान्वयन को मंजूरी दे दी थी। कुछ सदस्यों ने कहा कि परिषद के एक वर्ग के विरोध के बावजूद बी ऑनर्स अंग्रेजी के पांचवें सेमेस्टर के पाठ्यक्रम और नई शिक्षा नीति को मंजूरी दी गई। इस मामले पर अब विश्वविद्यालय दिल्ली विश्वविद्यालय कार्य कार्यकारी परिषद द्वारा चर्चा की जाएगी। DU के सूत्रों ने कहा कि अकादमिक परिषद के कम से कम 14 सदस्यों ने बी ऑनर्स पाठ्यक्रम में बदलाव कर बदलाव पर एक असहमति नोट दिया है, जिसने महाश्वेता देवी की लघु कहानी को हटा दिया। पाठ्यक्रमों पर निगरानी समिति ने पहले पाठ्यक्रमों में कुछ बदलावों का सुझाव दिया था, जिसका बैठक में विरोध किया गया था।
एक ऐसी सदस्य मिथुराज धूसिया ने कहा कि हम ओवरसाइट कमेटी के अतिरेक का कड़ा विरोध करते हैं, जिसने मनमाने ढंग से नए स्नातक सीखने के परिणामों में ग्रंथों को बदल दिया है। उन्होंने कहा कि दो दलित लेखकों बामा और सुकीर थरीनी को मनमाने ढंग से हटाया गया। उन्होंने कहा कि फिर महाश्वेता देवी की द्रौपदी एक जो जो कि एक आदिवासी महिला के बारे में कहानी है, उसको भी हटा दिया गया। चौंकाने वाली बात यह है कि इस निगरानी समिति में संबंधित विभागों का कोई भी विशेषज्ञ नहीं था, जिसका पाठ्यक्रम बदल दिया गया हो। इस तरह के निष्कासन के पीछे कोई तर्क नहीं है। मोदी सरकार ने सार्वजनिक उपक्रम की इकाइयों को निजी हाथों में सौंपने का फैसला किया है और कहा है कि इसके ज़रिए हम छः लाख करोड़ की उगाही करेंगे। मगर सवाल ये है कि क्या इससे फ़ायदा सिर्फ मोदी सरकार के करीबी उद्योगपतियों को होगा? राहुल गांधी ने इस मुद्दे पर मोदी सरकार पर करारा हमला बोला है। abhisar sharma आज न्यूज़ चक्र में इस मुद्दे की चर्चा कर रहे हैं। देखिए ये वीडियो।
सत्तर सालों में जो कमाई इस देश की थी, हमारी सार्वजनिक उपक्रम की इकाइयाँ, हमारे जो पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स थे, उसे अब मोदी सरकार बेचने जा रही है। और मोदी सरकार का यह दावा है कि उसके एवज में हमारी छह लाख करोड़ की कमाई होगी। दो सवाल। पहला सवाल, क्या मोदी सरकार पर विश्वास किया जा सकता है? दूसरा सवाल कि क्या मोदी सरकार की कथनी और करनी में फर्क है? और क्या इसके जरिए कहीं ना कहीं मोदी सरकार के जो करीबी उद्योगपति हैं उनको फायदा पहुँचाया जा रहा है? अब यह खबर क्या है यह आपको देखना पड़ेगा। निजी क्षेत्र को कमाई के लिए मिलेंगे सरकारी एसेट, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने की स्कीम की शुरुआत। आगे क्या कहा जाता है? राष्ट्रीय राजमार्ग, railway route, stadium, warehouse, power grid pipeline जैसी सरकारी बुनियादी ढांचा संपत्तियों को निजी क्षेत्र को कमाई के लिए लीज पर देकर केंद्र की मोदी सरकार करीब 6 लाख करोड़ जुटाने की तैयारी कर रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने इसके लिए आज यानी सोमवार शाम को नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन प्रोग्राम की शुरुआत की। निर्मला सीतारमन ने यह भी कहा कि इससे जो हमारा बुनियादी ढांचा है वो बेहतर होगा। कहीं ना कहीं निर्मला सीतारमन इस बात की ओर इशारा कर रही थीं कि प्रधानमंत्री ने लाल किले के प्राचीर से कहा कि हम देश के ढांचे को, बुनियादी ढांचे को डेवलप करने के लिए, देश के अंदर युवाओं के अंदर जो बेरोजगारी है उसे दूर करने के लिए 100 लाख करोड़ रुपए जो हैं वो लगाने वाले हैं। और यह पैसा कहां से आएगा? वो पैसा शायद इस 6 लाख करोड़ से भी होते हुए आएगा। ठीक है, क्योंकि निर्मला सीतारमन क्या कह रही हैं? बेहतर होगा बुनियादी ढांचा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने अपने 2021-2022 के बजट भाषण में दरअसल नए बुनियादी ढांचे के निर्माण के लिए सार्वजनिक बुनियादी ढांचा संपत्ति का मौद्रीकरण एक बहुत महत्वपूर्ण वित्त पोषण विकल्प बताया था। दिक्कत क्या है निर्मला जी कि प्रधानमंत्री ने ये जो बुनियादी ढांचे को बेहतर करने के लिए पिछले तीन साल से वादा किया है और वो हर साल उसी वादे को दोहराते रहते हैं। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आप खुद सुनिए, पिछले तीन भाषणों में जो उन्होंने लाल किले से दिए, उस वही बात को बार-बार प्रधानमंत्री दोहराते रहे।
Odisha में बीजू जनता दल ने मंगलवार को जाति आधारित जनगणना की मांग को लेकर एक व्यापक आंदोलन शुरू करने की योजना की घोषणा की है। इससे पहले बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में एक डेलीगेशन ने जाति आधारित जनगणना की मांग के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात की थी। बीजू जनता दल के दो वरिष्ठ मंत्रियों आरपी स्वैन और ए के साहू ने कहा कि जाति आधारित जनगणना की मांग को लेकर पार्टी के कार्यकर्ता गाँव से स्तर गाँव से राष्ट्रीय राजधानी तक आंदोलन करेंगे। उन्होंने दावा किया कि जाति आधारित जनगणना से अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के लोगों को न्याय मिलेगा। राज्य की आबादी में लगभग चौवन प्रतिशत हिस्सा ओबीसी का है। मुख्यमंत्री नवीन पटनायक के नेतृत्व वाला क्षेत्रीय दल लंबे समय से जाति आधारित जनगणना और आरक्षण पर 50 प्रतिशत की सीमा को हटाने की मांग करता रहा है। इससे पहले केंद्र ने इस मांग को खारिज कर दिया था। वरिष्ठ बीजू जनता दल नेता और राज्य के खाद्य आपूर्ति और उपभोक्ता कल्याण मंत्री स्वैन ने कहा कि इस जनगणना से केवल Odisha को ही नहीं, बल्कि पूरे देश को मदद मिलेगी। भारत में एक दिन में कोविड 19 के सैंतीस हज़ार पाँच सौ तिरानवे नए मामले सामने आने के बाद संक्रमितों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ पच्चीस लाख बारह हज़ार तीन सौ छियासठ हो गई है। वहीं एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर तीन लाख बाईस हज़ार तीन सौ सत्ताईस हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से बुधवार को सुबह आठ बजे जारी आंकड़ों के अनुसार संक्रमण से 648 और लोगों की मौत के बाद मृतक संख्या बढ़कर चार लाख पैंतीस हज़ार सात सौ अट्ठावन हो गई है। देश में अभी तक तीन लाख बाईस हज़ार तीन सौ सत्ताईस लोगों का कोरोना वायरस संक्रमण का इलाज चल रहा है, जो कुल मामलों का शून्य दशमलव निन्यानवे प्रतिशत है। पिछले 24 घंटों में एक्टिव मामलों की संख्या में कुल दो हज़ार सात सौ छिहत्तर मामलों की बढ़ोतरी दर्ज की गई है। मरीजों की, मरीजों के ठीक होने की राष्ट्रीय दर अब सत्तानवे दशमलव सड़सठ प्रतिशत है। देश में बुधवार सुबह तक कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की कुल उनसठ करोड़ पचपन लाख खुराक दी जा चुकी है। आज के राउंडअप में बस इतना ही। हमारी खबरों को और विस्तार से पढ़ने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं। हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर फॉलो करें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें। NewsClick देखने के लिए शुक्रिया।